आज जो मैं आपको एक्सेल में जो बताने जा रहा हूँ वो एक रियल घटना से प्रेरित होकर ही बना रहा हूँ। अभी कुछ दिन पहले मेरे पास एक कॉल आया था और बड़े ही उदास मन से वो मेरे को बोलते हैं कि सर मुझे आपसे एक हेल्प चाहिए। मैंने पूछा ऐसा क्या हुआ? उन्होंने अपने उदास मन से बोला सर एक ऑटोमेशन की फाइल मेरे से डिलीट हो गई है, जिसके कारण से कंपनी ने हमें नौकरी से निकाल दिया है। हम आपको अब पहले बताते हैं कि ये प्रोजेक्ट क्या है, तो हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं और आपको दिखाते हैं।
तो आपको इस फोल्डर में दो फोल्डर दिख रहे हैं, आउटपुट और रजिस्टर के नाम से। तो उनका काम क्या था कि डेली के डेली वेबसाइट से एक एक्सेल फाइल को डाउनलोड करते थे और इस आउटपुट फाइल में डाल देते हैं डेली के डेली, और डेली के डेली फाइल को कंसोलिडेट भी करते हैं। बट इशू ये है, यहाँ पे अगर कंसोलिडेट करने की बात आती है तो बहुत ही सिंपल है कि आप पावर क्यूरी का यूज करो और डाटा को यहाँ से ट्रांसफर करके आप अपने जिस डाटा में रखना है, जैसे जनरेटेड फाइल ये है, इसमें हमें रखना है तो आप रख सकते हो। बट इशू यहाँ पे क्या था उनके लिए कि उनके पास बहुत लार्ज डाटा होता था। अब यहाँ पे मान लीजिए कि ये पहले हमने डाउनलोड किया एक्स वाई जेड, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। अब इसमें क्या है कि ये डाटा को आप कॉपी कर लेंगे मैनुअली और अपने जनरेटेड फाइल में पेस्ट कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा नोटिस कीजिएगा कि यहाँ पे एक चार नंबर है मेन डॉक्यूमेंट नंबर और एक पंद्रह नंबर है, ठीक है। तो हम इसे अब बंद कर देते हैं, हमने इस फाइल को डाल लिया। अब दूसरा दिन हम इस फाइल को डाउनलोड कर रहे हैं। अब इसको क्या है कि सिंपल इसको कॉपी पेस्ट कर नहीं सकते हैं, क्योंकि पावर क्यूरी क्या करेगा, जस्ट आपके फोल्डर में जितना फाइल होगा उस सारे फाइल को मर्ज कर देगा। लेकिन अब यहाँ पे क्या करना है कि जो लेटेस्ट फाइल है उसको क्या करना है कि पहले चेक करना है पुराने वाले में कि कहीं कोई ऐसा रिकॉर्ड नंबर तो नहीं है जो ऑलरेडी पहले से ऐड था, और अगर पहले से ऐड था तो उसको हटाना है। जैसे कि अब दूसरा फाइल भी खोल लेता हूं जो हमने पहले खोला था। तो देखिए ये एक्स वाई जेड नाम का फाइल है और ये एक्स वाई जेड वन का फाइल है। अब यहाँ पे देखिए ये पंद्रह नंबर यहाँ पे भी है और ये पंद्रह नंबर यहाँ पे भी है। तो ये हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि कौन सी कौन से रिकॉर्ड को हम अपने जनरेटेड फाइल में डालें। और इस तरह मान लीजिए कि एक एक फाइल आप डेली कर रहे हैं तो आप आराम से जो नया फाइल होगा उसका रखेंगे और पुराने वाले रिकॉर्ड से उसको डिलीट कर देंगे। फाइन, यहां तक काम चलता है। लेकिन सपोज दैट मान लो आपके पास हजारों की संख्या में रिकॉर्ड आ रहा है तो उसको आप मैनुअली कितना करोगे। और इस तरह अगर हो सकता है कि हर दो घंटे तीन घंटे पे भी फाइल डाउनलोड करना पड़े और आपको फाइल को कंसोलिडेट करना पड़े, उस केस में आप कैसे करोगे, कौन से फाइल को आप पहले लोगे, कौन से फाइल को आप बाद में लोगे।
तो उसके लिए उनका एक ऑटोमेशन का फाइल था जो कि डिलीट हो गया। तो फिर मैंने उसको आज बनाया, जिसमें मैं आपको बताऊं कि इसमें होता कैसे है। जैसे ये देखो, यहाँ पे क्या करना है, जस्ट आपको अभी क्योंकि फर्स्ट टाइम यूज कर रहा हूं तो यहां से मैंने लास्ट फाइल डेट और टाइम डिलीट कर देते हैं और सिंपल यहाँ पे हम कंसोलिडेटेड डाटा पे क्लिक करेंगे। जैसे ही कंसोलिडेटेड डाटा पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि छह बज के दो मिनट और दस सेकेंड पे जो फाइल अपलोड डाउनलोड हुई थी, जो सबसे लेटेस्ट, उसका ही डाटा अपडेट हो गया है, वहां तक डाटा अपडेट हो गया है। अब दोबारा मान लीजिए अगर इस पे करेंगे ना तो कोई एक्शन काम नहीं करेगा, क्योंकि इसके बाद कोई भी फाइल डाउनलोड नहीं हुआ है। अगर फाइल डाउनलोड होगा तभी यहाँ पे ये डेट चेंज होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो इसी चीज को हमने कैसे बनाया है तो हमने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इसे बनाया कैसे है।
Unlock the power of VBA.
तो सबसे पहले हम एक नया फाइल लेते हैं जो कि हमारे जनरेटेड फाइल और आउटपुट फाइल से अलग रहेगा, जिससे कि ये किसी भी सिस्टम पे कहीं से भी काम किया जा सकता है अगर कंप्यूटर लैन के थ्रू जुड़ा हुआ है तो। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक नया एक्सेल फाइल बना लेंगे और यहाँ पे हम सबसे पहले डाल देंगे लास्ट फाइल डेट। उसके बाद हम यहाँ पे डाल, डाल देते हैं कि जो हमारा आउटपुट फोल्डर है जिसमें कि आप डाउनलोड करते हैं उसके फोल्डर का पाथ, तो हम कर देंगे आउटपुट फोल्डर पाथ। और एक तीसरा बनाएंगे जिसमें कि हमारा रहेगा जिस फाइल में हमें सारे डाटा को लाना है, तो हम यहाँ पे कर देते हैं जनरेटेड फाइल पाथ, इसको जनरेटेड फाइल पाथ कर देते हैं। अब इसे थोड़ा सा अच्छा लुक देना है तो इसमें इसे डिजाइन बना लीजिए थोड़ा, तो हम इसे बोल्ड कर देते हैं, सेंटर कर देते हैं और इसको ब्लू कर देते हैं एंड इसके फॉन्ट को व्हाइट कर देते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पे इन दोनों को बॉर्डर दे देते हैं। ओके, अब इसके फाइल पाथ को थोड़ा बड़ा कर देते हैं। अब उसके बाद हमें क्या करना है कि हमारा जो फोल्डर का पाथ है वो हम यहाँ पे डाल देते हैं। तो हम चलेंगे, ये हमारा आउटपुट का फोल्डर है, तो आउटपुट फोल्डर का पाथ हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और अपने एक्सेल में जाके यहाँ पे हम डाल देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे जनरेटेड फाइल पाथ, किसमें हमें फाइल को डालना है उसका फाइल का पाथ डालना है, फोल्डर का पाथ नहीं डालना है। तो हम रजिस्टर में जाएंगे और यहाँ पे इसका जो फाइल है ना, इसके फाइल को हम कॉपी कर लेंगे, कॉपी एज ए पाथ कर लेते हैं और अपने एक्सेल में जाके हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं और यहाँ से डबल कोट हटा देना है। उसके बाद चलेंगे हम अपने वीबीए में। तो वीबीए में जाने के लिए हम क्या करेंगे, अगर डेवलपर टैब यहाँ पे दिख रहा हो तो आप विजुअल बेसिक पे क्लिक करेंगे तो विजुअल बेसिक एडिटर में आ जाएंगे। और अगर आपके पास यहाँ पे डेवलपर टैब नहीं दिख रहा है तो आप फाइल में ऑप्शन मेनू में जाएंगे और यहाँ पे कस्टमाइज रिबन पे आएंगे।
और इस राइट साइड वाले टेबल में देखेंगे कि यहाँ पे डेवलपर टैब दिख रहा होगा, इसको अनचेक होगा, इसे कर देना है चेक एंड then okay. अब यहाँ पे डेवलपर टैब दिखना शुरू हो गया और शॉर्टकट की होता है अल्ट के साथ F11। अब यहाँ पे सिंपल एक मॉड्यूल ले लीजिए और कर देते हैं हम यहाँ पे एक सब प्रोसीजर बनाएंगे, सब कंसोलिडेट फाइल। अब देखो अगर कंसोलिडेट करना है तो हमें क्या करना है, सारे फाइल को ओपन करना है, देन उसके डाटा को लेकर कहाँ पे लेके आना है, जो हमारा जनरेटेड फाइल है, जो हमने ये पाथ दिया है इस वाले फाइल में, उस फाइल को मर्ज करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, उसके फोल्डर को खोलना होगा, यानी उसके फाइल को खोलना होगा। तो किसी भी तरह के हार्ड डिस्क में अगर किसी फोल्डर या फाइल से रिलेटेड अगर कोई काम करना चाहते हैं तो उसके लिए एक लाइब्रेरी आपको ऐड करना पड़ेगा। हालांकि एक्सेल में वो इनबिल्ड आता है, उसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट स्क्रिप्टिंग रन टाइम। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे टूल में जाना है, रेफरेंस में जाना है, यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट स्क्रिप्टिंग रन टाइम करके एक लाइब्रेरी आएगा, उससे आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे, ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट स्क्रिप्टिंग रन टाइम, इसको यहाँ पे चेक करके ओके कर दीजिए। उसके बाद हम यहाँ पे बनाते हैं dim FSO as a scripting dot file system object. उसके बाद हमें फोल्डर भी देखना है, तो हम यहाँ पे करते हैं folder as a scripting dot folder. और क्योंकि फाइल को ओपन भी करना है तो हम यहाँ पे एक dim file as a file कर लेते हैं। इन सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा कि यहाँ पे सबसे पहले तो इस फाइल को हमें ओपन करना है। स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं, समझिएगा। इस फाइल को हम ओपन करना है सबसे पहले। तो मान लीजिए अभी हम इसको डिलीट कर देते हैं। तो इस फाइल, किसी भी फाइल को ओपन करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको vba code के थ्रू इस डॉक्यूमेंट को ओपन करना है। तो हम कैसे ओपन करेंगे, तो चलिए इसे हम बंद करते हैं और इस vba एडिटर में ही चल के यहाँ पे करेंगे dim register file as a workbook. और उसके बाद एक दूसरा भी बनेगा, क्योंकि आउटपुट फोल्डर से भी आपको फाइल निकालना है तो उसके लिए भी वेरिएबल पहले बना लीजिए। तो हम यहाँ करेंगे output file as a workbook. अब देखिए अगर रजिस्टर फाइल खोलेंगे तो इसमें भी एक सीट होगा और आउटपुट फाइल खोलेंगे तो भी उसमें एक सीट होगा। तो हमें सीट के लिए भी एक वेरिएबल बना लेते हैं। और वेरिएबल आज मैं इसलिए आप लोगों को बता रहा हूं कि क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमें जो सॉफ्टवेयर है वेरिएबल के साथ भी बना दिया कीजिए, तो इसलिए आज हम वेरिएबल के साथ बना रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे करेंगे dim R E G S H as a worksheet comma out S H as a worksheet, यानी आउट फाइल के लिए आउट सीट होगा, सीट नाम, सीट का नाम, और रजिस्टर फाइल के लिए होगा क्या, रजिस्टर फाइल। उसके बाद एक और वेरिएबल हमें लेना है, क्या लेना है, dim file created create date as a date. हमें देखना है कि फाइल जो क्रिएट हुआ है मतलब डाउनलोड हुआ है उसका डेट क्या है, तभी तो हम पता कर पाएंगे ना कि सबसे लेटेस्ट कौन सा डाउनलोड हुआ है। अब यहां तक तो हो गया। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमें कौन फाइल को खोलना है, जनरेटेड फाइल को, जिसमें हमें फाइल को कंसोलिडेट करना है उस फाइल को ओपन करना है। तो उसके लिए हमें उसका फाइल पाथ पहले चाहिए। तो हम यहाँ पे करेंगे generated gen path file equal to sheet one dot range C two. C two में हमने डाला था, आपको हमने बताया था अभी यहाँ पे कि सी टू में हमारा जनरेटेड फाइल है और यहाँ पे हमारा आउटपुट फाइल है। अब उसके बाद यहाँ पे जनरेटेड फाइल जब हो जाएगा, एक काम करते हैं, जब जनरेटेड पार्ट है तो रजिस्टर फाइल हमने क्यों किया है, इसको भी कर देते हैं जनरेटेड फाइल, जेन फाइल और जेन एस एच भी कर देते हैं कि जनरेटेड सीट। ये ध्यान रखिएगा, वेरिएबल होता क्या है आप लोग समझते होंगे, वेरिएबल किसी भी वैल्यू को स्टोर करने के लिए होता है। जनरेटेड फाइल पाथ, तो यहाँ पे भी हम कर देते हैं। अब देखिए, अब हमें क्या करना है, सबसे पहले जनरेट फाइल खोलना है। हम यहाँ पे करेंगे set generate file equal to workbook dot open, और ओपन कौन सा फाइल करना है, जनरेटेड पाथ फाइल। यहाँ पे हमारा पाथ रिकॉर्ड हो जाएगा, डन। अब चलिए एक स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं तो थोड़ा आसान होगा समझना। अब देखिए ये फाइल क्या होगा आपका, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका दूसरा जो जनरेटेड फाइल था वो फाइल ओपन हो गया, राइट। अब फाइल ओपन हो गया तो इसके साथ हमें क्या करना है, इसके साथ हमें यहाँ पे देखना है इसके सीट को भी सेट कर देना है, क्योंकि यहाँ पर तो सीट वन है लेकिन पता नहीं आप किस नाम से बना रहे हैं या कोई दूसरा किस नाम से बनाएगा, तो इसलिए हम यहाँ पे नाम का ना यूज करके हम इंडेक्स का यूज करेंगे। तो हम यहाँ पे करेंगे set generate S H equal to generate file dot sheets और सीट का इंडेक्स नंबर वन दे देंगे, क्योंकि जो सीट का नंबर चलता है वो वन से स्टार्ट होता है। फाइन, ओके। अब यहाँ तक ये काम खत्म हो गया, हमारा फाइल खुल चुका है। अब हमें क्या करना है, हमें करना है उस फोल्डर के फाइल को देखना है कि कौन फाइल सबसे लेटेस्ट जो है वो डाउनलोड हुआ है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे करेंगे set F S O equal to new scripting dot file system object और set folder equal to F S O dot get folder और फोल्डर का नाम देंगे। तो फोल्डर का नाम हमने यहाँ पे कहाँ बनाया है, और यहाँ पे इसका भी पाथ दे दीजिए, किसका, आउटपुट पाथ का। तो आउटपुट पाथ हमारा कहाँ पे है, आउटपुट पाथ जो है वो हमारा बी टू में है। तो हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे करेंगे output folder equal to sheet one dot range B two, ठीक है। और यहाँ पे हम डालेंगे आउटपुट फोल्डर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अब चलेगा एक लूप जो इन फोल्डर, इस फोल्डर के सभी फाइल को एक एक करके देखेगा। इस फोल्डर के अंदर जितने भी फाइल रहेंगे सबको एक एक करके देखेगा। ध्यान रहे अभी हम केवल बना रहे हैं कि इस फोल्डर में केवल एक्सेल फाइल रहेगा, अगर दूसरा कोई फाइल रहेगा तो एरर आ सकता है, तो वो ध्यान रखना है।
और अगर उस चीज से भी बचना है तो उसका एक दूसरा उपाय है। तो चलिए अभी हम केवल एक्सेल एस एक्सेल की फाइल को लेकर चल रहे हैं। तो हम यहाँ पे करेंगे for each file in folder dot files और यहाँ पे कर दीजिए नेक्स्ट। अब हमें क्या देखना है, अब हमें जो देखना है उससे पहले यहाँ पे चलिए और एक और वेरिएबल स्टोर कर लीजिए। जो हमने यहाँ पे फाइल क्रिएट डेट किया है उसको भी हम क्या करेंगे, स्टोर करेंगे। तो हम कहेंगे file create date equal to sheet one dot range A two. A two में हमारा फाइल, जब भी हमारा फाइल जनरेट होगा तो यहाँ पे ही आ रहा था, आपने देखा है जैसा कि इंट्रो में। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो भी फाइल को रीड करेगा उसका क्रिएटेड डेट यहाँ पे डाल देगा। तो उसके लिए हम चलेंगे फिर इसमें अपने वीबीए एडिटर में। तो ये क्या करेगा, सारे फाइल जितने भी फोल्डर में फाइल होंगे ना उसमें सारे फाइल को ये देखेगा, यानी एक लूप चलेगा, ईच लूप। कैसे होगा, जैसे देखिए अगर आप मैसेज बॉक्स फाइल कर दें और इसको यहाँ से रन करें, मान लीजिए कि आप यहाँ पर स्टॉप कर दीजिए और इसको रन कीजिए एक बार, ओके, अब यहाँ पे रन कीजिए तो यहाँ पे क्या होगा, क्या बताया, D paid service output X Y Z X L S, और दूसरी बार चलेगा तो X Y Z one X L S. ये दो फाइल है तो दो बार ये चलेगा, उसके बाद ये बाहर आ जाएगा। लेकिन हमें सारे फाइल को ओपन नहीं करना है, हमें किस फाइल को ओपन करना है कि जो हमारी इस एक्सेल सीट में जो डेट और टाइम होगा उससे लेटेस्ट, और अगर ये पहली बार है तो जितना फाइल है सबको रीड करेगा एक बार, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम जाएंगे अपने कोड में और यहाँ पे एक कंडीशन दे देंगे। कंडीशन क्या देंगे कि जो फाइल अभी आपने ओपन किया है, मतलब जो देख रहा है उसका क्रिएटेड डेट एंड टाइम क्या है, तो वो हम निकालेंगे कैसे। तो हम यहाँ पे करेंगे C R T date created date equal to file dot date created. अब अगर आप दोबारा इसे रन करें तो हमें एक्सेल फाइल को बंद करना होगा और दोबारा से रन करते हैं। एक बार इसे रन करते हैं, देखिए पहला बार जैसे ही आपने रन किया तो यहाँ पे क्या बता रहा है कि पंद्रह बारह दो हजार तेईस को नौ बज के उनचास मिनट में बना था। दूसरा कितने बजे है तो छह बज के दो मिनट में बना हुआ है। तो इस तरह ये यहाँ पे डालता रहेगा। तो इसी चीज के लिए हमें क्या करना है, हमें एक कंडीशन लगा के ये चेक करना है कि अगर जो डेट हमारी इस एक्सेल फाइल में होगा उससे ऊपर का डेट होना चाहिए। तो हम यहाँ पे करेंगे if C R T date greater than file create date. हमने यहाँ पे फाइल क्रिएट डेट डाल दिया है, राइट। तो देन लिख दीजिए, ये जो हमने बनाया इसमें फाइल क्रिएट डेट में ये क्या किया है, स्टोर कर लिया वैल्यू। और स्टोर करने के बाद यहाँ पे ये चेक करेगा कि जो फाइल को वो देख रहा है उसका डेट अगर इस वाले डेट से ज्यादा हो तो। अब यहाँ पे हम एक काम करते हैं, इसको दोबारा से अगर एक बार रन करते हैं, ओके, देन के बाद एंड इफ और यहाँ पे मैसेज बॉक्स कर दीजिए फाइल दोबारा से और इसको रन कीजिए। अभी देखिए पहला बार क्या है, बड़ा है तो ये बड़ा एक्स वाई जेड दोबारा दिखा। अब इसके साथ हम चाहते हैं कि हमारे सीट में जो है इस सीट में उसका डेट और टाइम आ जाए। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम डाल देंगे sheet one dot range A two equal to C R T eight. अब इसे दोबारा से हम एक बार यहाँ से चलाते हैं और इसको रन करते हैं तो मैसेज आएगा और इसके फाइल का जो भी डेट एंड टाइम है वो आपकी एक्सेल सीट में यहाँ पे आ जाएगा। तो आप देखेंगे यहाँ पे आ गया डेट एंड टाइम। उसी तरह दूसरा बार जाएगा और दूसरे फाइल का एक्स वाई जेड वन का डालेगा और उसका डाल देगा। अब ये बाहर आ जाएगा, राइट। अभी आप देखिए यहाँ पे अठारह बज के छह बज के दो मिनट पे है, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि छह बज के दो मिनट पे है। अब अगर दोबारा इसी कोड को अगर हम रन करें तो क्या होगा, चलिए इसको अभी हम बंद करते हैं, फिर से इस कोड को रन करते हैं। तो आप देखेंगे ये मैसेज अब नहीं आएगा। देखिएगा जैसे ही आएगा तो ये बाहर चला गया, ठीक है। तो मतलब कि उस फाइल को अब ये रीड करेगा ही नहीं। अब यही हमें चाहिए था कि जो लेटेस्ट फाइल है उसको हमें रीड करना है, पुराने फाइल को रीड नहीं करना है। अब यहां से चलता है काम कि कैसे हम उसमें से केवल डाटा को उठाएं जो डुप्लीकेट ना हो, और डुप्लीकेट हो भी तो उसको रिप्लेस करें, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। तो हम क्या करेंगे, हम इस फाइल को, जो फाइल यहाँ पे आ रहा है ईच फाइल करके, उसको हम पहली बार ओपन करेंगे। और ओपन करने से पहले हम चाहते हैं कि जो फाइल हमने ये खोला है ये फाइल भी लास्ट में क्लोज हो जाना चाहिए। तो इसको हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जेन फाइल, ये जेन फाइल हमने सेट कर रखा है, तो जेन फाइल वो करेंगे यहाँ पे gen file dot close equal to true, यानी सेव करके उसे बंद करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, gen file dot close true, और उसके बाद करेंगे set gen file equal to nothing, gen S H है तो एस एच को भी हम यहाँ पे क्लोज कर देंगे, set gen S H equal to nothing, यानी इससे कि हमारे मेमोरी जो है, रैम का मेमोरी, वो क्लियर हो जाएगा नथिंग करने से। अब देखिए, अब जैसे ही ये फाइल हमें मिल गया कि इस डेट से ज्यादा होगा तो हमें उस फाइल को ओपन करना होगा। तो जो प्रोसेस हमने यहाँ अपनाया है वही प्रोसेस हम यहाँ अपनाएंगे। तो यहाँ हम लिख देते हैं ओपन फोल्डर फाइल। अब यहाँ पे करेंगे सेट आउटपुट फाइल के लिए, हमने खोलने के लिए कौन सा सीट बनाया था, आउटपुट फाइल वर्कबुक किया था, तो यहाँ पे करेंगे set output file equal to workbooks dot open, और कौन सी फाइल को हमें ओपन करना है, तो जो फाइल है जो इस लूप में चल रहा था तो एक नाम आ रहा था, यहाँ पे नाम आ रहा था, इस वाले में फाइल, इस फाइल वाले में नाम आ रहा था, उस फाइल को हमें ओपन करना है। ओपन करने के बाद हमें फिर सेट करना है अब इसका सीट, तो यहाँ पे करेंगे out S H equal to output file dot sheets, और यहाँ पे भी वन दे देंगे क्योंकि सीट वन में ही हमें काम करना है। अब यहाँ पे हमें देखना है कि उसमें डाटा है कितना, तो डाटा कितना है उसके लिए हम कैसे क्या करेंगे, लास्ट रो निकालेंगे। तो हम करेंगे out last row equal to out sheets dot range A and rows dot count dot end Excel up dot row. उसके बाद इस सीट के सारे वैल्यू को एक एरे वेरिएबल में हम स्टोर करेंगे। तो हम कर लेते हैं out data equal to out sheet dot range A two से हमें लेना है, क्योंकि ए वन में क्या है, हेडर है, जो कि हमें नहीं लेना है। ए टू से लेके कहाँ तक हमें लेके जाना है, अगर हम आउट का फाइल देखें, कोई भी फाइल एक ओपन करते हैं तो हम इसमें देखेंगे जी तक हमें जाना है, राइट। तो जी का मतलब क्या है, कितने नंबर तक जाएगा ये, कितना रो होगा, सात है। तो हम इसे बंद करते हैं और फिर से हम अपने वीबीए में चलेंगे और यहाँ पे करेंगे G and out last row. जब ये डाटा आउट डाटा में स्टोर कर लेगा तो अब हमें इस फाइल का कोई काम नहीं है, तो हम इस फाइल को क्लोज कर देंगे। तो हम यहाँ पे करेंगे output file dot close equal to true, equal to true नहीं करना है, सिंपल ट्रू करना है। उसके बाद इसका मेमोरी भी खाली कर दीजिए, तो कर दीजिए set output file equal to nothing, out S H equal to nothing. अब ये फाइल क्लोज हो गया, जो हमने फाइल खोला था वो क्लोज हो गया, लेकिन उसका डाटा जो है स्टोर है कहाँ पे, आउट डाटा में। अब हमें क्या करना है, जो जेन सीट हमने, जेन फाइल हमने खोला है, जो जनरेट फाइल हमने खोला है, उसमें हमें डाटा को डालना है। लेकिन डाटा डालने से पहले हमें चेक करना है कि वो ऑलरेडी पहले से एग्जिस्ट है या नहीं। अगर पहले से उसमें है तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक फंक्शन यूज करेंगे, कौन सा, फाइंड का। तो हम करेंगे set invoice number equal to, हमें किस रेंज में फाइंड करना है, तो हमें फाइंड करना है जनरेट फाइल में, हमें सेट करना है जनरेट फाइल में। तो हम यहाँ करेंगे gen S H dot range A to A, क्योंकि ए टू ए में ही है सारा यूनिक वैल्यू हमें क्या लेना है। अगर आप ये देखें तो यूनिक वैल्यू हमारा है, एक सेकेंड, और इस रजिस्टर में चलेंगे और यहाँ पे चलते हैं। इस डॉक्यूमेंट नंबर में हमें सर्च करना है जो हम फाइल ओपन कर रहे हैं उसमें जो डॉक्यूमेंट नंबर है, तो इसीलिए हम यहाँ पे करेंगे, इसको इनवॉइस नंबर के जगह पे कर दीजिए doc number dot range dot find. Find हमें कहाँ से करना है, फाइंड हमें करना है ये आउट डाटा से। तो हम करेंगे आउट डाटा, और किस रो में हमें करना है, तब रो नंबर भी निकालना होगा। तो रो नंबर हम कैसे निकालेंगे कि किस रो से हमें करना है, आउट रो कॉमा वन से देखना है। यहां से आप सोचेंगे कि ये आउट रो कहां से आ गया, इसमें तो आपने आउट रो कहीं दिया नहीं है, तो वो हम देंगे। पहले इस कोड को पूरा लिख देते हैं, Excel values comma Excel whole, और इसके पहले हम यहाँ पे एक लूप चला लेंगे। लूप क्या चलाएंगे, चलिए यहाँ लिखेंगे for out row equal to L bound out data to U bound out data, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप कर दीजिए नेक्स्ट आउट रो। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे चलिए, अगर ये मिल जाता है तो हम यहाँ पे करेंगे if doc number is nothing, मतलब कि डॉक नंबर नहीं मिला। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो हमारा आउटपुट फ़ाइल है वो हम खोज रहे हैं अपने जनरेट सीट के रेंज ए में। अगर नहीं मिलेगा तो इसका मतलब क्या है कि हमें एक नया रो में ऐड करना है। तो हम यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे इंडिफ कर दीजिए और यहाँ पे कीजिए new row equal to generate sheet dot range A and rows dot count dot end Excel up dot row plus one else, sorry यहाँ पे रेड आ रहा है क्योंकि यहाँ हमने देन छोड़ दिया है। उसके बाद यहाँ पे करेंगे else new row equal to क्या हो जाएगा हमारा, तो हमारा डॉक नंबर डॉट रो हो जाएगा। अब इसका मतलब समझ लीजिए क्या है कि अगर ये जनरेट सीट में फाइंड हो जाता है हमारे आउटपुट डाटा वाले फ़ाइल से, तो क्या होगा, आउटपुट डाटा में जो रो नंबर है वो रो नंबर यहाँ आ जाएगा। तो उसका रो नंबर हम यहाँ पे निकाल रहे हैं डॉक नंबर डॉट रो से। जब निकल जाएगा उसके बाद हमें क्या करना है, हमें डाटा सेव करना है। तो हम यहाँ पे करेंगे for column number equal to one two seven, सात कॉलम था हमने इसीलिए पहले गिन लिया था। और यहाँ पे करेंगे gen S H dot cell, cell का यूज़ करेंगे यहाँ पे। और यहाँ पे हम कौन सा रो नंबर देंगे, रो नंबर देंगे न्यू रो, क्योंकि हमने न्यू रो यहाँ पे निकाल लिया है कि अगर नया हुआ तो एक नया रो क्या यहाँ पे निकालेगा, सबसे लास्ट में निकालेगा। और अगर सेम रो में फाइंड किया यानी अपडेट अगर करना हुआ तो क्या करेगा, उसी रिकॉर्ड का रो नंबर निकाल के हमें बता देगा। तो हम यहाँ पे कहेंगे dot column number equal to out data, और यहाँ पे रो नंबर क्या रहेगा, तो रो नंबर रहेगा out row comma column number क्या रहेगा, तो जो कॉलम नंबर है क्योंकि सेम ही हेडर है दोनों फ़ाइल का। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, अब ये आपका जो है एक लूप में ये सारा क्या करेगा, एक फ़ाइल को उठाएगा उसके डाटा को डाल देगा। उसके बाद क्या करना है कि जैसे ही ये बाहर आए तो उसके बाद क्या हो, ये जो फ़ाइल अभी हमने खोला था और ये जितना फ़ाइल इसमें होगा, अब इसके बाद क्या करना है कि जितना भी फ़ाइल इसमें होगा आउट रो में वो सारे को वन बाई वन ओपन करेगा और डाल देगा आपके एक्सेल सीट में। तो ये हो गया, बस इतना ही लिखना है और आपका काम हो जाएगा। अब चलिए चेक करते हैं कि ये काम कर रहा है कि नहीं करता है। तो चलिए पहले इसे सेव कर देते हैं। तो इसको हम एक्सेल एक्सेल माइक्रो वर्कबुक में सेव कर देंगे। तो हम इसे अभी कर देते हैं सेव, डेस्कटॉप में ही कर देते हैं। अब इसे क्लोज कर दीजिए और ये जो आपका जनरेटेड फ़ाइल है इसमें अभी कोई डाटा नहीं है, देखेंगे आप ये जनरेटेड फ़ाइल यहाँ पे दिख रहा है। अब इसको हम क्लोज कर देते हैं और यहाँ पे एक बटन बना लेते हैं, इंसर्ट कीजिए, एक बटन बना लीजिए कोई भी, और यहाँ पे हम डाल देते हैं। इसको एक अच्छा सा कलर दे दीजिए। इसको डिजाइन बनाना है तो इफेक्ट में जाके बेवल में जाकर इसे और यहाँ पे लिख दीजिए कलेक्ट डाटा। इसे बड़ा करके जहाँ रखना है वहाँ पे रख के इसके राइट क्लिक पे जाके असाइन मैक्रो में क्लिक करना है और इस कंसोलिडेटेड फ़ाइल को ओके कर देना है। That's done. अब आप इसको जैसे ही क्लिक करें, मान लीजिए आप अगर आप अभी रन करेंगे तो कोई डाटा सेव नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अठारह दो के बाद आपके फोल्डर में कोई ऐसा फ़ाइल है ही नहीं। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इस फ़ाइल को यहाँ पे डिलीट कर देंगे क्योंकि फर्स्ट टाइम आप कर रहे हैं, और यहाँ पे आप कलेक्ट डाटा करेंगे।
इसको यहाँ से स्टॉप हटा दीजिए और रन कीजिए। तो अभी क्या हुआ, फिर आ गया। अब आप यहाँ पे जाके देखेंगे जो आपका जनरेटेड फाइल है उसमें डाटा आ गया और अभी आप नोटिस कीजिएगा कि यहाँ पे रिपीट नंबर नहीं है। आप नीचे से देख लीजिए सारा, कोई भी रिपीट नहीं मिलेगा आपको। यहाँ पे आप देखिए पंद्रह नंबर के पास कोई पंद्रह नंबर नहीं है दूसरा, यहाँ पे देखेंगे लास्ट में कोई पंद्रह नहीं है, यहाँ पे चार है तो यहाँ पे भी कोई चार नहीं है बीच में। जो लेटेस्ट रिकॉर्ड है वो आपका अपडेट हुआ है। तो आई होप आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और मुझे आशा है कि उनको भी हेल्प मिलेगा और वो इस तरह अपने एप्लीकेशन को बनाकर अपने ऑनर को दिखा सकते हैं, जिससे कि उन्हें उनकी नौकरी मिल जाए। तो चलिए इसी के साथ धन्यवाद।